नमस्कार, आज बात करेंगे twin flame union की। तो twin flame union एक स्टेट होता है, एक ऐसा कंप्लीट स्टेट जिसमें आप दोनों एक दूसरे के साथ स्पिरिचुअली हाई होते हैं। स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस भी आपके होते हैं, जिसमें कि इसको डिस्क्राइब करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप खुद डिस्क्राइब कर सकते हैं कि आपकी फीलिंग्स किस तरह की जा रही हैं। फीलिंग लाइक होम वाली बात रहती है। Twin flame union एक डीप ही कनेक्शन है, डीप प्रेजेंस है आपका लव का, पीस का, हार्मनी का। ये सारी चीज़ें जब आपके अंदर फाइनली कंप्लीटली अपने आप में सेपरेशन टाइम पीरियड में आप जुड़ते हैं, तब आपको महसूस होता है कि यस, twin flame union तो ऑलरेडी हो ही चुका है। तो इसको अचीव करना जो कि जो इस फॉर्म में होता है, फिजिकल फॉर्म में, उसको अचीव करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आपको मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि तब तक आप अपने हील्स को, वूंड्स को हील नहीं कर पाते हैं। तो ये जो इमोशनल अटैचमेंट होता है, वहाँ से आपको थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं। इसीलिए मैं कहती हूँ इमोशनली थोड़ा सा डिटैच हो जाइए। इमोशनली डिटैच होने का एक अलग तरीका भी है जो कि हम आध्यात्म से ही जोड़ते हैं। आध्यात्म का अर्थ ही यही होता है कि आप स्पिरिचुअली हाई हो जाएं, not only कि रिलीजियसली हाई हो जाएं। रिलीजियस होना एक अलग चीज़ है, वो कट्टरता है। स्पिरिचुअल होना उससे भी कहीं हाई उसमें लेकर चले जाता है आपको। अगर आप ट्विन फ्लेम हैं और इस ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, रियली ट्विन फ्लेम है, तो आप अकेले नहीं हैं, यानी कि आपके साथ ये सारी चीज़ें होंगी ही होंगी। मिलना, बिछड़ना, सेपरेशन जो होता है और बहुत सारा हार्ड वर्क विद डेडिकेशन, ये आपको करना ही पड़ता है। किस चीज़ के लिए? ताकि आपका इनर यूनियन हो सके। इनर यूनियन आपका अपने आप से, तो ही कुछ बात बनेगी आगे यूनियन होने की। अंजलि जी ने पूछा है कि how he और शी, यानी कि divine masculine, got spiritually connected to the God, वो किस तरह से होते हैं जब वो अवेकन होते हैं? तो देखिए, बात वही है कि स्पिरिचुअली कनेक्टेड जैसे आप रहते हैं वैसे ही वो भी रहते हैं। वो रिलीजियसली नहीं, स्पिरिचुअली बहुत हाई रहते ही हैं, लेकिन आपको दर्शाते नहीं हैं। उनका ईगो माइंड ज़्यादा ही आपको दिखाई देता है क्योंकि आप उस पेज पर होते हैं जहां पर आप उनकी मेंटालिटी को नहीं समझ पा रहे होते, वो वाली बात है। इसलिए आपको लगता है कि वो बहुत ही ईगोइस्टिक हैं, मटीरियलिस्टिक हैं, मैट्रिक्स ट्विन फ्लेम हैं, ये तो सिर्फ जो दिखता है उसी पर विश्वास करते हैं, बाकी सब पे नहीं। ऐसा नहीं है, करते हैं वो भी जब उनकी अवेकनिंग होती है, एक सेपरेशन पीरियड में अवेकनिंग उनकी भी होती है, तो वो भी स्पिरिचुअली अवेकन होते हैं और ईश्वर से कनेक्ट होने के लिए वो सारी चीज़ें करते हैं जो जैसा कि आपके लिए भी होता है, और वो उनके अपने अंदर से ही आता है, भीतर से आता है। जैसे मेरे भी divine Masculine है, उनका अपना भीतर से ही आया कि ये करना है, ये करना है। हाँ, रिलीजियसली उसको फॉलो करने लगते हैं, फिर ये कह सकते हैं स्पिरिचुअली हाई होने के लिए कोई तो रास्ता चाहिए। जैसे मूर्ति पूजा है तो हमें, हम बिल्कुल ही हमें अनजान है, हमें कुछ पता ही नहीं है, हमें बस वही पता है कि मांस, दारू, ये वो, लड़कियां लड़कियां, बस जो दिखता है हमें वही चीज़ अच्छी लगती है। अब सडनली आप गॉड की तरफ जा रहे हैं तो कुछ तो दिखना चाहिए ना, तो कुछ तो दिखे तो इसीलिए ये मूर्ति पूजा बनाई गई है कि मूर्ति को देखें एंड then फिर विश्वास करें कि ऐसा कोई व्यक्ति या इस तरह का कोई पुरुष, महापुरुष रहा होगा जो इस तरह से दिखता होगा और ऐसा शांत रहता होगा, वो वाली बात है। तो वहाँ से एक रास्ता मिलता चला जाता है। फिर हम हमेशा ही मूर्ति पूजा को ही करते रहते हैं ऐसा भी नहीं है, हम आर और भी ज़्यादा स्पिरिचुअली हाई हो जाते हैं। सेम इसी तरह से आपका जो Divine Masculine है वो भी स्पिरिचुअली हाई होने के लिए रिलीजियस रास्ता अपनाते चले जाते हैं। कोई व्रत, पूजा पाठ, मंदिर जाना, दान दक्षिणा करना जो कि पहले नहीं करते थे, वो सारे काम वो करना शुरू कर देते हैं। लोगों की हेल्प करना भी शुरू कर देते हैं जो कि पहले वो अवेकन खास नहीं थे, तो फिर वो नहीं करते थे कि नहीं नहीं किसी को पैसा नहीं देना चाहिए ये और वो ऐसा। जी हाँ, यदि आपको भी लगता है कि ट्विन फ्लेम के लिए हमने बहुत इनर वर्क किया लेकिन फिर भी यूनियन होने को नहीं है और बहुत कुछ जानना चाहते हैं, बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं और क्योंकि कई लोगों से आप सुन सुन के कुछ का कुछ हो, सोच लेते हैं, तो इसके लिए इस गाइडेंस आप बुक करा सकते हैं, टैरो रीडिंग बुक करा सकते हैं, एस्ट्रोलॉजिकल वर्क आप मुझसे करवा सकते हैं। स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करें, फीस स्ट्रक्चर वगैरह जानें, फिर आगे बढ़ें। तो आगे उन्होंने पूछा अंजलि जी ने कि तो वो क्या करते हैं गॉड के, गॉड से कनेक्टेड होने के लिए वो क्या करते हैं, क्या क्या करते हैं? वो सभी कुछ करते हैं जो आपने किया है, वो सभी कुछ जिससे कि ईश्वरीय प्राप्ति। ईश्वरीय प्राप्ति क्या है, किसने पाया ईश्वर को? दिखता तो है नहीं ईश्वर। फिर इसका मतलब ऐसा नहीं है कि ईश्वर है नहीं, इसका मतलब यही है कि हम अपने अंदर इनर कंटेंटेड फील हो। जब आपका Divine Masculine खुद से फील करता है कि अरे यार अब ठीक है, अब शांत है, ना मैं तुमसे ट्रिगर हो रहा हूँ, ना तुम मुझसे ट्रिगर हो रही हो, अब अब मज़ा है जीने का। जब वो अंदर से शांति, अंदर से भीतर की जो शांति होती है वो ही उनका अवेकनिंग पीरियड होता है। और उसी अवेकनिंग पीरियड में हो सकता है कि उन्हें ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में मालूम ना हो, लेकिन उनकी सोल क्रेव करती है कि I want to, I want God, या मैं कुछ करीब आना चाहता हूँ, मैं अपने अंदर शांति पाना चाहता हूँ। इसीलिए आपका ट्विन फ्लेम जब बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हैं तो आप ये सोच सकते हैं, देखो ये तो हमेशा फ्रस्ट्रेटेड ही रहते हैं, इनसे एक सवाल पूछ लो ये तो भागने लगते हैं। तो आप इधर से चिढ़ रहे होते हैं, फ्रस्ट्रेटेड हो रहे होते हैं, उधर से वो फ्रस्ट्रेटेड हो रहे, हो रहे होते हैं कि क्या हर समय सवाल ही पूछती रहती हैं, है ना। यानी कि डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी की बात है, चाहे वो फीमेल है चाहे मेल है, ये वाली बात है। तो वो उन सवालों के जवाब उनके पास नहीं होते, इसलिए वो रन करते हैं, ये वाली बात होती है। लेकिन आप उसको कुछ का कुछ मतलब बना के अपने दिमाग में ओवर थिंकिंग करके, ओवर पॉजेसिव होके कुछ का कुछ सोच लेते हैं। फिर आप कहते हो हम, हमें तो लगता ही नहीं है ट्विन फ्लेम जर्नी है, हमने तो मूव ऑन करने की सोच ली, हम कहीं और चले गए, लेकिन फिर भी वहाँ मन नहीं लग रहा। किसने कहा है कि मूव ऑन होने का अर्थ ये है कि आप एक को छोड़ो दूसरे पे मिंगल हो जाओ? यहाँ तो सबसे बड़ी गलती आप ही लोग करते हैं, आप ही डिवाइन फेमिनिन एनर्जी में है। इतनी सारी भ्रांतियाँ, इतने सारे इल्यूजन, इस शब्दों का कुछ का कुछ मतलब निकाल के कुछ का कुछ करते हैं, फिर कहते हैं हमारी तो लाइफ मेस हो गई। अब मेस हुई है तो वो आपने करी है, वो किसी और ने नहीं करी। किसी और ने आपको नहीं कहा कि इसको छोड़ो किसी और को पकड़ लो तुरंत सेम डे। वो आज मैंने ब्रेकअप की पार्टी रख ली है, वो फैशन में मत आइए, ब्रेकअप की पार्टी रखी, इधर से चार और आ गई, वाह वाह मजे आ गए, एक छोड़ा चार आ गए, ये मत कीजिए, ठीक है ना। तो ट्विन फ्लेम जर्नी बहुत ही खूबसूरत जर्नी है, जहाँ पर आपका पर्सनल डिसीजन रहता है कि आपने ट्विन फ्लेम के साथ फिजिकल यूनियन में आना है कि नहीं।
ये भी एक चूजिंग होती है, ये भी एक आपका सेपरेशन टाइम पीरियड में एक सही गलत के मामले में आप समझ सकते हैं। वैसे भी दुनिया में कुछ भी सही गलत होता नहीं है, ठीक है कि ये सही है, ये गलत है, ऐसा नहीं है। अब शादियाँ भी हैं, शादियों में कहते हैं कि हाँ सब अच्छा है, इसके अलावा आप मत देखिए, पर स्त्री की तरफ भी मत देखिए, पर पुरुष की तरफ भी मत देखिए। लेकिन ट्विन फ्लेम जर्नी में आते हैं तो देखते ही हैं, और अगर जो ट्विन फ्लेम में नहीं है, जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर रहे हैं, तो वो नहीं देखते क्या? तो वो पाप नहीं करते क्या? अब वही बात है, कोई भी चीज़ सही और गलत नहीं है। अब ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हैं, आपका पार्टनर है, तो जानेंगे कि हाँ भाई हम पाप नहीं कर रहे, लेकिन जो आपका spouse है, जो आपसे ट्विन फ्लेम नहीं है, वो तो ये कहेंगे ना कि ये तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को भगवान का नाम दे दे रहे हैं, स्पिरिचुअली अवेकन होने का बात कर रहे हैं। ट्विन फ्लेम जर्नी वैसे भी एक सेक्सुअल कनेक्शन नहीं है कि नहीं नहीं हम तो आपको छोड़ेंगे, आपके साथ जुड़ जाएंगे, ट्विन फ्लेम के साथ जुड़ जाएंगे। ट्विन फ्लेम में जो इतना ह्यूज एज गैप होता है, फिर क्या करेंगे, है ना? और उनके भी माता पिता और भी लोगों का उनकी उनके साथ उम्मीदें होती हैं, फिर उनको कैसे तोड़ेंगे? आपके अपने भी बच्चे हैं मान लीजिए, और पूरा ससुराल बैठा हुआ है, उनको क्या जवाब देंगे? बहुत सारी बातें होती हैं। अब यहाँ पर भी मैं कह रही हूँ, कई लोग कहते हैं हम तो सोसाइटी के नॉर्म्स तोड़ने के लिए आए हुए हैं, हम ऐसे ट्विन फ्लेम हैं। ओके, आप सोसाइटी के नॉर्म्स तोड़िए, फिर कहाँ जाएंगे? सोसाइटी कहाँ है? पृथ्वी में। पृथ्वी कहाँ है? एक ही ग्रह है, इसके अलावा किसी और प्लेनेट में तो आप जाके बस नहीं जाएंगे। तो इसलिए दिमाग को खोलते हुए, अपने मन मस्तिष्क को खोलते हुए, जो आपके लिए सही है, जो आपकी ज़रूरतों के लिए सही है, एक हेल्दी रिलेशनशिप हर किसी के साथ बनाने के लिए सही है, वो काम करें। जो भी आपका काम भी तो है, आपका अपना लाइफस्टाइल है, आपकी अपनी वैल्यूज़ हैं, लाइफस्टाइल एंड वैल्यूज़ को चेंज करना और वो सारी चीज़ों को अच्छे वे में लेकर आना, यही ट्विन फ्लेम जर्नी का बेस्ट वे है कि आप अपने आप से जुड़ पाएँ। अदरवाइज़ क्या है, मशीनी रूप से सारे काम हो रहे हैं, उठ सुबह उठ रहे हैं, टिफिन चेक बन रहा है और ये हो रहा है, इतने बजे ये होता है, इतने बजे वो होता है, इतने बजे हमारी लाइट ऑफ हो जाती है, हम सो जाते हैं। ये क्या है? ये ये एक रूटीन से बंधे हुए हैं, आप एक बंधन में बंधे हुए हैं। विवाह का बंधन अलग है और ये जो रूटीन के बंधन है वो अलग है। तो सभी तरह से बंधनों में बंधे हैं। फिर हम कह रहे हैं कि हमें उड़ना है, हम तो फ्री विल है, हमें तो ये चाहिए और हमें वो चाहिए। वो कैसे होगा जब तक आप अपने इन पैटर्न्स को तोड़ेंगे नहीं? तो देखिए, किसी भी तरह से सही गलत की बात मैं इसलिए कह रही हूँ कि कई लोग कम्युनिकेशन रखते हैं ट्विन फ्लेम से, उनका अगर शादी अलग जगह हो गई है या कैसे भी है तो उसमें वैसा भी किया जा सकता है। और कई लोग एक साथ रहते हैं, लिव इन में रहते हैं, वैसा भी किया जा सकता है। लेकिन टू मच क्लिंगी नहीं होना चाहिए किसी के लिए कि ओहो ये मेरा, अब ये किसी और के साथ बात ही ना करे, ऐसा कैसे हो सकता है? तो वो सारी चीज़ें जो आपको इनर टर्मोइल, इनर चैलेंजिंग जो भी आपके अंदर है ना, उन सबसे बाहर निकलना होगा। अगर आपके अंदर यही है कि वो अब किसी और से बात ना करे, किसी और से बात कर रहा है, it means there is something wrong. अगर अंदर ही अंदर ये घबराहट है तो समझिए ये घबराहट जो है वो आपके अंदर का डर है। अगर डर है तो उसको निकालना होगा, या तो डर रहेगा साथ में या लव रहेगा। लव और डर, लव एंड फियर एक साथ नहीं रह सकते। इसीलिए कहती हूँ कि अपने कर्म पर ध्यान दें, कर्म फल पर नहीं। जैसे कि क्योंकि कर्म और कर्म कर्म फल के बीच में समय होता है। कर्म आपने किया, इसका कर्म फल कैसे मिलेगा, उसके बीच में समय है, तो समय बड़ा बहुत बलवान होता है। इसी तरह से श्री कृष्ण ने भी ये कहा था कि कौन्तेय तुम कर्म करो, कर्म फल मुझ पर छोड़ दो, तुम कर्म करो, तुम युद्ध करो। युद्ध क्या? इनर युद्ध जो हमारा चल रहा है, द्वंद्व, द्वंद्व अंदर ही अंदर चल रहा है। फिर परिवारों में जो शीत युद्ध चल रहा होता है, बोलते कुछ नहीं है, मुंह से सब मीठा मीठा, हेलो गुड मॉर्निंग है ना, पैर छूना, ये सब ड्रामा चलता है, लेकिन अंदर ही अंदर क्या षड्यंत्र और क्या अंदर पक रहा होता है ये हमें पता नहीं होता। अगर हमें ऐसा लगता है कि हमें ये सब चीज़ों से बाहर निकलना है तो अपने हर तरह के पैटर्न तोड़ने होंगे, ना सिर्फ ये कि बगावत कर दी जाए हम twin flame में और हमें सोसाइटी के नॉर्म्स तोड़ने हैं, तो तोड़ के कहाँ जाएंगे, ये बात भी अपने आप से पूछिए। तो ये बात है। तो इनर यूनियन में आइए सबसे पहले। PHYSICAL UNION जो होना है वो समय बलवान है, समय बताएगा, डिवाइन टाइम जिसे कहते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए। धन्यवाद।